साथियों, आज आप से बात करते हुए, मैं महराश्ट्र के लोगों को, देश के लोगों को भारत की राजनीती में आ रही एक विकृती से सावधान भी करना चाहता हूँ। ये विकृती है, शौर्ट कट की राजनीती की, ये विकृती है, राजनीती स्वार्थ के लिए देश का पैसा लुटा देने की, ये विकृती है, करदाताओं की घाड़ी कमाई को लुटा देने की, शौर्ट कट अपनाने वाले ये राजनीतीक दल, ये राजनीतीक नेता, देश के हर करदाता के सबसे बड़े दुश्मन है, जिनका मकसद सिर्फ सत्ता में आना होता है, जिनका लक्ष जूठे वाईदे करके, सिर्फ सरकार हडपना होता है, वो कभी देश नहीं बना सकते, आज एक ऐसे समय में, जब भारत अगले पचीस वरसों के लक्षों पर काम कर रहा है, तो कुछ राजनितिक दल, अपने नीजी स्वार्त में भारत की अर्थ ववस्ता को तबाह कर देना चाहते हैं, हम सब को याद होगा, जब पहली आउद्योगिक करांती आई, हिंदुस्तान उसका लाब नहीं उठा पाया, दूसरी तीसरी आउद्योगिक करांती में भी हम पीछे रहें, लेकिन आज जब चौती आउद्योगिक करांती का समय है, तो भारत इसे गवान नहीं सकता, मैं फिर कहूँगा, ऐसा आउसर किसी देश के पास बार बार नहीं आता, स्थाई विकास, स्थाई समाधान के लिए काम करना एक लॉंग तम वीजन बहुत ही जरूरी है, और स्थाई विकास के मूल में होता है, इंफ्रास्टर्चर, एक समय दक्षिन कोरिया, साउथ कोरिया भी गरीब देश था, लेकिन इंफ्रास्टर्चर के माध्यम से, उस देश ने अपना भाग्य बदल दिया, आज खाड़ी के देश इतना आगे इसलिए भी हैं, और लाखो भारतियों को महारोजगार मिलता है, लाखो भारतियों क्योंकि उन्होंने भी बीते तीन चार दसकों में अपने इंफ्रास्टर्चर को मजबुत किया है, आधुनिक किया है, और फ्यूचर रेडी किया है, अरे कब आपको पता होगा, आज हिंदुस्तान के लोगों को सिंगापूर जाने का मन करता है, कुछ दसक पहले तक सिंगापूर भी एक सामान्य आईलेंड कंट्री हुआ करता था, फिशरी से कुछ रोजी रोटी लोग कमा लेते थे, लेकिन सिंगापूर ने इंफ्रास्टर्चर पर निवेश किया, सही आर्थिक नीतियों पर चला, और आज वो दुनिया की अर्थे ववस्ता का इतना बड़ा केंद्र बना हुआ है, अगर इन देशों में भी शॉर्ट कट की राजनिती हुई होती, टैक्स पेर का पैसा लुटाया गया होता, तो ये देश कभी उस उन्चाई पर नहीं पहुँच पाते, जहां आज है, देर से ही सही भारत के पास अब ये अवसर आया है, पहले की सरकारों के समय, हमारे देश के इमानदार करदित दाताओं ने जो पैसा दिया, वो या तो ब्रस्टा चार की बैट चड़ गया, या फिर वोट बैंक को मजबूत करने में खब गया, अब समय की मांग है, कि सरकारी ख़जाने की पाई पाई का उप्योग, देश की पूझी, युवा पीडी के उजवल भविश के लिए निर्मान पर खर्च होनी चाहिए, मैं आज भारत के हर युवा से आगर करूँगा, हर टेश्ट पेर से आगर करूँगा, ऐसे स्वार्थी राजनितिक दलों को, ऐसे स्वार्थी राजनितिक नेताओं को एक्सपोर्च करिये, आमदनी अठनी, खर्चा रुपेया, ये वाली कुनिती, लेकर के जो राजनितिक दल चल रहे हैं, वे इस देश को भीतर से खोखला कर देंगे, दुनिया के कई देशों में हमने, आमदनी अठनी, खर्चा रुपेया, ये ऐसी कुनिती की बज़य से, पूरी अर्थ ववस्ता को तबाह होते देखा है, हमें मिलकर भारत को ऐसी कुनिती से बचाना है, हमें याद रखना है, एक और आमदनी अठन्नी खर्चा रुपेया, ये वाली दिशाहिन कुनिती और सिर्फ स्वार्थ है, वहीं दूसरी और बेश हीत और समर्पन भाव है, थाई विकास, थाई समाधान का प्रयास है, आज भारत के युवाओं के पास, जो अवसर आया है, वो हम ऐसे ही जाने नहीं दे सकते, और मुझे खुशी है, कि आज देश में स्थाई विकास और स्थाई समाधान को, सामान्य मानवी का भी जबर्जस समर्तन मिल रहा है, अभी पिछले सप्ता, गुजरात में जो चुनाव के नतीजे आये है, वो स्थाई विकास और स्थाई समाधान की आर्थिक नीती, विकास की रन नीती का पन्राम है, मैं स्थाई विकास अपनाने वाले ऐसे राज नेताओं को भी बिनम्रता पुर्वक, आदर्पुर्वक कहूंगा, कि स्थाई विकास के विजन को समझिये, उसके महत्व को समझिये, आज देश के लिए उसकी कितनी जरुरत है, उसको समझिये, शौर्ट कटके बजाए, स्थाई विकास करके भी, आप चुनाव जीच सकते हैं, बार बार चुनाव जीच सकते हैं, ऐसे दलों को मैं कह रहा चाता हूँ, आपको डरने की जरुरत नहीं है, मुझे भी स्वास है, जब आप बेश हित को सरवो पर रखेंगे, तो शौर्ट कटकी राजनीति का रास्ता भी जरूरत त्याक करेंगे,